Hello guys, welcome back to BFF। आज हम बनाने जा रहे हैं Mix Veg और ये Mix Veg हम विदाउट क्रीम बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ मैंने सबसे पहले एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ले लिया है, चार पांच kaju लिए हैं, दो लाल मिर्च, एक छोटा प्याज, दो टमाटर और यहाँ मैंने एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट लिया है आलू। जी हाँ, इसमें हम आलू यूज़ करेंगे। मैंने यहाँ अदरक लहसुन का पेस्ट यूज़ किया है। अगर आप चाहो तो यहाँ पे साबुत अदरक और लहसुन अलग ले सकते हो। यहाँ मैंने प्याज को और टमाटर को रफली चॉप कर लिया है। अब हम एक कढ़ाई में पहले जितने भी हमारे Ingredients हैं वो ले लेंगे। अब हम इसमें डेढ़ कप पानी डालेंगे। अब इसको ढक के हम पाँच मिनट तक कुक करेंगे। पानी ख़त्म हो रहा है धीरे धीरे। पानी ख़त्म हो चुका है। अब हम इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। ये ठंडा हो चुका है। अब हम इसका पेस्ट बना लेंगे। देखिए बहुत बढ़िया पेस्ट बन गया है। अब देखते हैं हमें सब्जियों में क्या चाहिए। थोड़े से पनीर लिए हैं, बीन्स, गाजर और शिमला मिर्च, और मैंने आधा कप मटर और आलू लिए। आलू को मैंने बहुत पतला पतला कट नहीं किया है। तो चलिए आइए इसको बनाना शुरू करते हैं। पैन में पहले मैंने दो बड़े चम्मच तेल ले लिया है और इसमें सबसे पहले हम आलू फ्राई करेंगे। देखिए आलू लाल हो चुके हैं। अब हम इनको निकाल लेंगे और सेम तेल में हम बाकी जितनी भी सब्जियां बची हैं सारी फ्राई कर लेंगे। सारी सब्जियों को हम एक साथ फ्राई नहीं करेंगे। आलू के बाद मैंने यहाँ गाजर डाल दिया है और इसके तुरंत बाद ही मैंने शिमला मिर्च डाल दिया है। इन दोनों को हम साथ में फ्राई कर लेंगे। आलू और शिमला मिर्च भी हो चुके हैं। अब हम इनको निकाल लेंगे। सेम पैन में मैंने बीन्स को भी फ्राई कर लिया है। अब इसके बाद हम लास्ट पे पनीर और मटर को फ्राई करेंगे। पहले मैंने पनीर डाल दिया है, थोड़ा सा इसको पकाएंगे, फिर उसके बाद हम मटर डाल देंगे क्योंकि मटर बहुत ही सॉफ्ट है तो वो बहुत जल्दी कुक हो जाएगी। अब हम इसमें एक्स्ट्रा तेल यूज़ नहीं करेंगे, जो हमारा तेल बचा हुआ था वो उसमें ही हम सब्ज़ी बनाएंगे। इसमें मैंने एक चम्मच jeera डाल दिया है।
जीरा चटक गया है। अब हम इसमें जो हमने पेस्ट बनाया था टमाटर प्याज का, वो डाल देंगे। इसको अच्छे से भून लेंगे। इसमें हम बाकी सारे मसाले डाल लेंगे। यहाँ मैंने एक चम्मच हल्दी ली है, एक चम्मच देगी मिर्च ली है और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है। ये तीखी लाल मिर्च पाउडर है। और इसमें हम एक चम्मच garam masala, एक चम्मच dhaniya powder और आधा और आधा छोटा चम्मच jeera पाउडर डालेंगे। इन सबको मिला लेंगे। अब हम इसको ढक के दो मिनट तक पकाएँगे। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा क्योंकि ऑलरेडी हमने इसको बॉईल करके पका लिया था। देखिए ये अच्छे से पक गया है, ऑयल छोड़ दिया है मसालों ने। अब हम इसमें अपनी फ्राई की हुई सब्जियां डालेंगे। सब्जियां भी फ्राई है, मसाला भी हो चुका है। अब हम इसको मिलाएंगे। सब्जी ऑलमोस्ट तैयार है। अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हो। इसके बाद हम आधा छोटा चम्मच garam masala और थोड़े से kasoori methi डालेंगे। इस स्टेज पे सब्ज़ी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। अब लास्ट में बस एक मिनट के लिए इसको ढक के रखेंगे ताकि जितना भी हमारा मसा garam masala हमने लास्ट में डाला है उसकी फ्रेगरेंस और जो हमने kasoori methi use की है उसकी फ्रेगरेंस सब्जी में अच्छे से घुल जाए। हमारी Mix Veg तैयार है। If you like this recipe please like, share and subscribe my channel.